श्री रामकृष्ण देव के उपदेश, वचनामृत, पृष्ठ क्रमांक पाँच सौ नब्बे, परिच्छेद नवासी, प्रवृत्ति या निवृत्ति, दक्षिणेश्वर में राम, बाबू राम आदि भक्तों के संग में। श्री रामकृष्ण दक्षिणेश्वर मंदिर में अपने उसी कमरे में छोटी खाट पर भक्तों के साथ बैठे हैं। दिन के ग्यारह बजे होंगे। अभी उन्होंने भोजन नहीं किया। कल शनिवार को श्री रामकृष्ण भक्तों के साथ श्रीयुत अधर सेन के यहाँ गए थे। नाम संकीर्तन के महोत्सव द्वारा भक्तों का जीवन सफल कराए थे। आज यहाँ श्यामदास का कीर्तन होगा। श्री रामकृष्ण को कीर्तनानंद में देखने के लिए बहुत से भक्तों का समागम हो रहा है। पहले बाबूराम, मास्टर, श्री रामपुर के ब्राह्मण, मनोमोहन, भवनाथ, किशोरीलाल, यह सब आए। फिर चूनीलाल, हरिपद, दोनों मुखर्जी भ्राता, राम, सुरेंद्र, तारक, अधर और निरंजन आए। लाटू, हरीश और हाजरा आजकल दक्षिणेश्वर में ही रहते हैं। श्रीयुत रामलाल काली की पूजा करते हैं और श्री रामकृष्ण की भी देखरेख रखते हैं। श्रीयुत राम चक्रवर्ती पर विष्णु मंदिर की पूजा का भार है। लाटू और हरीश दोनों श्री रामकृष्ण की सेवा करते हैं। आज रविवार है, सात सितंबर अठारह मास्टर के आकर प्रणाम करने पर श्री रामकृष्ण ने पूछा, नरेंद्र नहीं आया? उस दिन नरेंद्र नहीं आ सके। श्री रामपुर के ब्राह्मण राम प्रसाद के गाने की किताब लेते आए हैं और उसी पुस्तक से गाने पढ़ पढ़कर श्री रामकृष्ण को सुना रहे हैं। श्री रामकृष्ण हाँ पढ़ो। ब्राह्मण एक गीत पढ़कर सुनाने लगे। उसमें लिखा था, माँ, वस्त्र धारण करो। श्री रामकृष्ण, यह सब रहने दो, विकट गीत। ऐसा कोई गीत पढ़ो जिसमें भक्ति हो। ब्राह्मण, कौन कहे कि काली कैसी है? षड दर्शनों को भी जिसके दर्शन नहीं होते। श्री रामकृष्ण, मास्टर से। कल अधर सेन के यहाँ भावावस्था में एक ही तरह बैठे रहने के कारण पैरों में दर्द होने लगा था। इसीलिए बाबूराम को ले जाया करता हूँ। सहृदय है। यह कहकर श्री रामकृष्ण गाने लगे।
ऐ सखीरी, मैं अपना हृदय किसके पास खोलूं? मुझे बोलना मना जो है। बिना किसी ऐसे को पाए जो मेरी व्यथा समझ सके, मैं तो मरी जा रही हूँ। केवल उसकी आँखों में आँखें डालकर मुझे अपने हृदय के प्रेमी का मिलन प्राप्त हो जाएगा। परंतु ऐसा तो कोई विरला ही होता है जो आनंद सागर में निरंतर बहता रहे। ये सब बाउलों के गीत हैं। शाक्त मत में सिद्ध को कौल कहते हैं, वेदांत के मत से परमहंस कहते हैं, बाउल वैष्णवों के मत में साई कहते हैं। साई अंतिम सीमा है। बाउल जब सिद्ध हो जाता है तब साई होता है, तब सब अभेद हो जाता है। आधी माला गौ के हाड़ों की और आधी तुलसी की पहनता है। हिंदुओं का नीर और मुसलमानों का पीर बन जाता है। साई जो होते हैं वे अलग जगाया करते हैं। इसे वैदिक मत से ब्रह्म कहते हैं। वे लोग कहते हैं अलख। जीवों के संबंध में कहते हैं अलख से आते हैं और अलख में जाते हैं, अर्थात जीवात्मा अव्यक्त से आता है और अव्यक्त में ही लीन हो जाता है। वे लोग पूछते हैं, हवा की खबर जानते हो? अर्थात कुंडलिनी के जागने पर ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना के भीतर से जो महावायु चढ़ती है उसकी खबर है? पूछते हैं, किस पैठ में हो? छह पैठ, छहों चक्र हैं। अगर कोई कहे कि पांचवे में है तो समझना चाहिए कि विशुद्ध चक्र तक मन की पहुँच है मास्टर से। तब निराकार के दर्शन होते हैं, जैसा गीत में है। यहाँ कहकर श्री रामकृष्ण कुछ स्वर करके कह रहे हैं। उसके ऊर्ध्व भाग में कमल आकाश है। उस आकाश के अवरुद्ध हो जाने पर सब कुछ आकाश हो जाता है। एक बाउल आया था, मैंने उससे पूछा, क्या तुम्हारा रस का काम हो गया? कड़ाही उतर गई। रस को जितना ही जलाओगे उतना ही रिफाइन होगा, साफ होगा। पहले रहता है ईख का रस, फिर होती है राब, फिर उसे जलाओ तो होती है चीनी और फिर मिश्री। धीरे धीरे और भी साफ हो रहा है। कड़ाही कब उतरेगी, अर्थात साधना की समाप्ति कब होगी? जब इंद्रियाँ जीत ली जाएँगी। जैसे जोंक पर नमक छोड़ने से वे आप ही छूट कर गिर जाती है, वैसे ही इंद्रियाँ भी शिथिल हो जाएँगी। स्त्री के साथ रहता है पर वह रमण नहीं करता।
उनमें बहुत से लोग राधा तंत्र के मत से चलते हैं। पाँचों तत्व लेकर साधना करते हैं। पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व, आकाश तत्व। मल, मूत्र, रज, वीर्य, ये सब तत्व ही हैं। ये साधनाएँ बड़ी घृणित हैं, जैसे पाखाने के भीतर से घर में प्रवेश करना। एक दिन मैं दालान में भोजन कर रहा था। घोषपाड़ा के मत का एक आदमी आया, आकर कहने लगा, तुम स्वयं खाते हो या किसी को खिलाते हो? इसका यह अर्थ है, जो सिद्ध होता है वह अंतर में ईश्वर देखता है। जो लोग इस मत से सिद्ध होते हैं वे दूसरे मत के लोगों को जीव कहते हैं। विजातीय मनुष्यों के सामने बातचीत नहीं करते, कहते हैं यहाँ जीव है। उस देश में मैंने इस मत को मानने वाली एक स्त्री देखी है। उसका नाम सरी सरस्वती पाथर है। इस मत के लोग आपस में एक दूसरे के यहाँ तो भोजन करते हैं, परंतु दूसरे मत वालों के यहाँ नहीं खाते। मल्लिक घराने वालों ने सरी पाथर के यहाँ तो भोजन किया, परंतु हृदय के यहाँ नहीं खाया। कहते हैं ये सब जीव हैं, सब हंसते हैं। मैं एक दिन उसके यहाँ हृदय के साथ घूमने गया था। तुलसी के पेड़ खूब लगाए हैं। उसने चना चिवड़ा दिया, मैंने थोड़ा सा खाया, हृदय तो बहुत सा खा गया, फिर बीमार भी पड़ा। वे लोग सिद्धावस्था को सहज अवस्था कहते हैं। एक दर्जे के आदमी हैं। वे सहज सहज चिल्लाते फिरते हैं। वे सहज अवस्था के दो लक्षण बतलाते हैं। एक यह कि देह में कृष्ण की गंध भी न रहेगी, और दूसरा यह कि पद्म पर भौरा बैठेगा परंतु मधुपान न करेगा। कृष्ण की गंध भी न रह जाएगी, इसका अर्थ यह है कि ईश्वर के भाव सब अंतर में ही रहेंगे, बाहर कोई लक्षण प्रकट न होगा, नाम का जप भी न करेगा। दूसरे का अर्थ है कामिनी और कांचन की आसक्ति का त्याग, जितेंद्रियता। वे लोग ठाकुर पूजन, मूर्ति पूजन यह सब पसंद नहीं करते, जीता जागता आदमी चाहते हैं। इसीलिए उनके दर्जे के आदमियों को कर्ता भजा कहते हैं। कर्ता भजा अर्थात जो लोग कर्ता को, गुरु को ईश्वर समझते हैं और इसी भाव से उनकी पूजा करते हैं।
श्री रामकृष्ण और सर्वधर्म समन्वय। श्री रामकृष्ण, देखा कितने तरह के मत हैं। जितने मत उतने पथ, अनंत मत और अनंत पथ हैं। भवनाथ, अब उपाय क्या है? श्री रामकृष्ण, एक को बलपूर्वक पकड़ना पड़ता है। छत पर जाने की चाह है तो जीने से भी चढ़ सकते हो, बाँस की सीढ़ी लगाकर भी चढ़ सकते हो। रस्सी की सीढ़ी लगाकर सिर्फ़ रस्सी पकड़कर या केवल एक बाँस के सहारे किसी भी तरह से छत पर पहुँच सकते हो। परंतु एक पैर इसमें और दूसरा उसमें रखने से नहीं होता। एक को दृढ़ भाव से पकड़े रहना चाहिए। ईश्वर लाभ करने की इच्छा हो तो एक ही रास्ते पर चलना चाहिए और दूसरे मतों को भी एक एक मार्ग समझना। यह भाव न हो कि मेरा ही मार्ग ठीक है और सब झूठ है, द्वेष न हो। अच्छा, मैं किस मार्ग का हूँ? केशव सेन कहता था, आप हमारे मत के हैं, निराकार में आ रहे हैं। शशधर कहता है, ये हमारे हैं। विजय भी कहता है, ये हमारे मत के हैं। श्री रामकृष्ण सभी मार्गों से साधना करके ईश्वर के निकट पहुँचे थे, इसलिए सब लोग उन्हें अपने ही मत का आदर्श मानते थे। श्री रामकृष्ण मास्टर आदि दो एक भक्तों के साथ पंचवटी की ओर जा रहे हैं। हाथ मुंह धोएँगे। दिन के बारह बजे का समय है। अब ज्वार आने वाली है। देखने के लिए श्री रामकृष्ण पंचवटी के रास्ते पर प्रतीक्षा कर रहे हैं। भक्तों से कह रहे हैं, ज्वार और भाटा कितने आश्चर्य के विषय हैं। परंतु एक बात देखो, समुद्र के पास ही नदियों में ज्वार भाटा होते हैं, परंतु समुद्र से बहुत दूर होने पर उसी नदी में ज्वार भाटा नहीं होते, बल्कि एक ही ओर बहाव रहता है। इसका क्या अर्थ? इस भाव का अपने आध्यात्मिक जीवन पर आरोप करो। जो लोग ईश्वर के बहुत पास पहुँच जाते हैं, उन्हीं में भक्ति और भाव होता है, और किसी किसी को ईश्वर कोटि को महाभाव, प्रेम, यह सब होता है। श्री रामकृष्ण मास्टर से, अच्छा, ज्वार भाटा क्यों होते हैं? मास्टर, अंग्रेजी ज्योतिष शास्त्र में लिखा है, सूर्य और चंद्र के आकर्षण से ऐसा होता है। यह कहकर मास्टर मिट्टी में रेखाएँ खींचकर सूर्य और चंद्र की गति बतलाने लगे। थोड़ी देर तक देखकर श्री रामकृष्ण ने कहा, बस रहने दो, मेरा माथा घूमने लगा।
बात हो ही रही थी कि ज्वार आने की आवाज़ होने लगी। देखते ही देखते जलोच्छ्वास का घोर शब्द होने लगा। ठाकुर मंदिर की तटभूमि में टकराता हुआ बड़े वेग से पानी उत्तर की ओर चला गया। श्री रामकृष्ण एक नज़र से देख रहे हैं। दूर की नाव देखकर बालक की तरह कहने लगे, देखो देखो, अब उस नाव की क्या हालत होती है। श्री रामकृष्ण मास्टर से बातचीत करते हुए पंचवटी के बिल्कुल नीचे पहुँच गए। उनके हाथ में एक छाता था, उसे पंचवटी के चबूतरे पर रख दिया। नारायण को वे साक्षात नारायण देखते हैं, इसीलिए बहुत प्यार करते हैं। नारायण स्कूल में पढ़ता है। इस समय श्री रामकृष्ण उसी की बातचीत कर रहे हैं। श्री रामकृष्ण, नारायण को देखा है तुमने? कैसा स्वभाव है? क्या लड़के, बच्चे, बूढ़े सबसे मिलता है। विशेष शक्ति के बिना यह बात नहीं होती। और सब लोग उसे प्यार करते हैं। अच्छा, क्या वह यथार्थ ही सरल है? मास्टर, जी हाँ, जान तो ऐसा ही पड़ता है। श्री रामकृष्ण, सुना, तुम्हारे यहाँ जाता है। मास्टर, जी हाँ, दो एक बार आया था। श्री रामकृष्ण, क्या एक रुपया तुम उसे दोगे या काली से कहूँ? मास्टर, अच्छा तो है, मैं ही दे दूँगा। श्री रामकृष्ण, बड़ा अच्छा है, जो ईश्वर के अनुरागी हैं उन्हें देना अच्छा है, इससे धन का सदुपयोग होता है। सब रुपए संसार को सौंपने से क्या होगा? किशोरी लाल के लड़के बच्चे हो गए हैं, वेतन कम पाता है, इससे पूरा नहीं पड़ता। श्री रामकृष्ण मास्टर से कह रहे हैं। नारायण कहता था, किशोरी लाल के लिए एक नौकरी ठीक कर दूँगा। नारायण को यह बात याद दिलाना। मास्टर पंचवटी में खड़े हुए हैं। श्री रामकृष्ण कुछ देर बाद झाऊ तल्ले से लौटे। मास्टर से कह रहे हैं, जरा बाहर एक चटाई बिछाने के लिए कहो, मैं थोड़ी देर बाद जाता हूँ, लेटूँगा। श्री रामकृष्ण कमरे में पहुंचकर कह रहे हैं, तुम में से किसी को छाता ले आने की बात याद नहीं रही। सब हँसते हैं। जल्दबाज आदमी पास की चीज भी नहीं देखते। एक आदमी एक दूसरे के यहाँ कोयले में आग सुलगाने के लिए गया था और इधर उसके हाथ में लालटेन जल रही थी। एक आदमी अंगोछा खोज रहा था। अंत में वह उसी के कंधे पर पड़ा हुआ मिला।
श्री रामकृष्ण के लिए काली का अन्न भोग लाया गया। श्री रामकृष्ण प्रसाद पाएँगे। दिन के एक बजे का समय होगा। वे भोजन करके जरा विश्राम करेंगे। भक्तगण कमरे में बैठे ही रहे। समझाने पर वे बाहर जाकर बैठे। हरीश, निरंजन और हरिपद पाकशाला में प्रसाद पाएँगे। श्री रामकृष्ण हरीश से कह रहे हैं, अपने लिए थोड़ा सा अमरस लेते जाना। श्री रामकृष्ण विश्राम करने लगे। बाबूराम से कहा, बाबूराम, जरा मेरे पास आओ। बाबूराम पान लगा रहे थे। कहा, मैं पान लगा रहा हूँ। श्री रामकृष्ण, रख उधर, फिर पान लगाना। श्री रामकृष्ण विश्राम कर रहे हैं। इधर पंचवटी में और बकुल के पेड़ के नीचे कुछ भक्त बैठे हुए हैं। दोनों मुखर्जी भाई, चुनीलाल, हरिपद, भवनाथ और तारक। तारक वृंदावन से अभी अभी लौटे हैं। भक्तगण उनसे वृंदावन की बातें सुन रहे हैं। तारक नित्य गोपाल के साथ अब तक वृंदावन में थे। कीर्तनानंद में श्री रामकृष्ण जरा विश्राम कर रहे हैं। श्यामदास माथुर अपने आदमियों को लेकर कीर्तन गा रहे हैं। सुखमय सायर मरुभूमि भइल, जलद निहारई चातकी मरी गईल। श्री राधा का यह विरह वर्णन हो रहा है। सुनकर श्री रामकृष्ण को भावावेश हो रहा है। वे छोटी खाट पर बैठे हुए हैं। बाबू राम, निरंजन, राम, मनोमोहन, मास्टर, सुरेंद्र, भवनाथ आदि भक्त ज़मीन पर बैठे हैं। गाना जम नहीं रहा है। कोन नगर के नवाई चैतन्य से श्री रामकृष्ण कीर्तन करने के लिए कह रहे हैं। नवाई मनोमोहन के चाचा हैं। पेंशन लेकर कोन नगर में श्री गंगा जी के तट पर भजन साधन करते हैं। श्री रामकृष्ण का प्रायः दर्शन करने आते हैं। नवाई उच्च कंठ से संकीर्तन कर रहे हैं। श्री रामकृष्ण आसन छोड़कर नृत्य करने लगे। साथ ही नवाई और भक्तगण उन्हें घेर कर नृत्य करने लगे। कीर्तन खूब जम गया। महिमाचरण भी श्री रामकृष्ण के साथ नृत्य कर रहे हैं। कीर्तन हो जाने पर श्री रामकृष्ण अपने आसन पर बैठे। हरि नाम के बाद अब आनंदमयी का नाम ले रहे हैं। श्री रामकृष्ण भावपूर्ण है। नाम लेते हुए ऊर्ध्व दृष्टि हो रहे हैं। गाना, माँ, आनंदमयी होकर मुझे निरानंद न करना। दूसरा गीत, उसका चिंतन करने पर भाव का उदय होता है। जैसा भाव होता है, फल भी वैसा ही मिलता है। इसकी जड़ विश्वास है। जो काली का भक्त है, उसे तो जीवन मुक्त कहना चाहिए। वह सदा ही आनंद में रहता है।
अगर उनके चरण रूपी सुधा सरोवर में चित्त लगा रहा तो समझना चाहिए, उसके लिए पूजा, जप, होम, बलि, ये सब कुछ भी नहीं है। श्री रामकृष्ण ने तीन चार गाने और गाए। अंत में जो पद उन्होंने गाया, उसका भाव यह है, मन, आदरणीय श्यामा माँ को यत्नपूर्वक हृदय में रखना। तू देख और मैं देखूँ, कोई दूसरा उन्हें न देखने पाए। यह गाना गाते हुए श्री रामकृष्ण जैसे खड़े हो गए। माता के प्रेम में पागल हो गए। आदरणीय श्यामा माँ को हृदय में रखना, यह इतना अंश बार बार भक्तों को गाकर सुना रहे हैं। शराब पीकर मतवाले हुए की तरह सबको गाना सुना रहे हैं। श्री रामकृष्ण गाते हुए बहुत झूम रहे हैं। यह देख निरंजन उन्हें पकड़ने के लिए बढ़े। श्री रामकृष्ण ने मधुर स्वरों में कहा, मत छू। श्री रामकृष्ण को नाचते हुए देखकर भक्तगण उठकर खड़े हो गए। श्री रामकृष्ण मास्टर का हाथ पकड़कर कहते हैं, नाच। श्री रामकृष्ण अपने आसन पर बैठे हुए हैं। भाव की पूर्ण मात्रा है, बिल्कुल मतवाले हैं। भाव का कुछ उपशम होने पर कह रहे हैं, ओम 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 काली। भक्तों में से कितने ही खड़े हैं। महिमाचरण खड़े हुए श्री रामकृष्ण को पंखा झूल रहे हैं। श्री रामकृष्ण महिमाचरण से, आप लोग बैठिए, आप वेद से जरा कुछ सुनाइए। महिमाचरण सुना रहे हैं, जय यज्वमान आदि। फिर वे महानिर्वाण तंत्र की स्तुति का पाठ करने लगे। ओम नमस्ते सते ते जगत्कारणाय, नमस्ते चिते सर्वलोकाश्रयाय, नमो द्वैततत्त्वाय मुक्तिप्रदाय, नमो ब्रह्मणे व्यापिने शाश्वताय। त्वमेकं शरण्यं त्वमेकं वरेण्यं, त्वमेकं जगत्पालकं स्वप्रकाशं, त्वमेकं जगत्कर्तृपार्तृप्रहर्तृ, त्वमेकं परं निश्चलं निर्विकल्पं। भयानां भयं भीषणं भीषणानां, गतिः प्राणिनां पावनं पावनानां, महोच्चैः पदानां नियन्तृ त्वमेकं, परेषां परं रक्षणं रक्षणानां। वयं त्वां स्मरामो वयं त्वां भजामो, वयं त्वां जगत्साक्षिरूपं नमामः। सदेकं निधानं निरालम्बमीशं, भवाम्भोधिपोतं शरण्यं व्रजामः। श्री रामकृष्ण ने हाथ जोड़कर स्तुति सुनी। पाठ हो जाने पर हाथ जोड़कर उन्होंने प्रणाम किया। भक्तों ने भी प्रणाम किया। कलकत्ते से अधर आए। श्री रामकृष्ण को प्रणाम किया। श्री रामकृष्ण मास्टर से, आज खूब आनंद रहा। महिम चक्रवर्ती भी इधर झुक रहा है। कीर्तन में खूब आनंद रहा। क्यों? मास्टर, जी हाँ। महिमाचरण ज्ञान चर्चा करते हैं। आज उन्होंने कीर्तन किया है और नाचे भी हैं। श्री रामकृष्ण इस बात पर आनंद प्रकट कर रहे हैं। शाम हो रही है। भक्तों में से बहुत तेरे श्री रामकृष्ण को प्रणाम कर विदा हुए। प्रवृत्ति या निवृत्ति, अधर का कर्म। शाम हो गई है। दक्षिण वाले लंबे बरामदे में और पश्चिम के गोल बरामदे में बत्ती जला दी गई। कुछ देर बाद चंद्रोदय हुआ। मंदिर का आँगन, बगीचे के रास्ते, गंगा तट, पंचवटी, पेड़ों का ऊपरी हिस्सा, सब कुछ चांदनी में हंस रहे थे। श्री रामकृष्ण अपने आसन पर बैठे हुए भावावेश में माता का स्मरण कर रहे हैं। अधर आकर बैठे। कमरे में मास्टर और निरंजन भी हैं। श्री रामकृष्ण अधर के साथ बातचीत कर रहे हैं। श्री रामकृष्ण, अजी तुम अब आए। कितना कीर्तन और नृत्य हो गया। श्यामदास का कीर्तन था, राम के उस्ताद का। परंतु मुझे बहुत अच्छा न लगा। उठने की इच्छा भी नहीं हुई। उस आदमी की बात फिर पीछे से मालूम हुई। गोपीदास के साथ वाले ने कहा, मेरे सिर पर जितने बाल हैं, उतनी उसकी रखेलियाँ हैं। सब हँसते हैं। क्या तुम्हारा काम हुआ? अधर डिप्टी है। तीन सौ तनख्वाह पाते हैं। उन्होंने कलकत्ता म्यूनिसिपैलिटी के वाइस चेयरमैन के लिए अर्जी दी थी। वहाँ हज़ार रुपए महीने की तनख्वाह है। इसके लिए अधर कलकत्ते के बहुत बड़े बड़े आदमियों से मिले थे। श्री रामकृष्ण, मास्टर और निरंजन से। हाजरा ने कहा था, अधर का काम हो जाएगा, तुम जरा माँ से कहो। अधर ने भी कहा था। मैंने माँ से कहा था, माँ, यह तुम्हारे यहाँ आया जाया करता है। अगर उसे जगह मिलनी हो तो दे दो। परंतु इसके साथ ही माँ से मैंने यह भी कहा था कि माँ, इसकी बुद्धि कितनी हीन है। ज्ञान और भक्ति की जगह उसकी प्रार्थना न करके तुम्हारे पास यह सब चाहता है।
अधर से, क्यों नीच प्रकृति के आदमियों के यहाँ इतना चक्कर मारते फिरे? इतना देखा और समझा, सातों कांड रामायण पढ़कर सीता किसकी भार्या थी, इतना भी नहीं समझे। अधर, संसार में रहने पर इन सब के बिना काम भी नहीं चलता। आपने तो मना भी नहीं किया था। श्री रामकृष्ण, निवृत्ति ही अच्छी है, प्रवृत्ति अच्छी नहीं। इस अवस्था के बाद मुझे तनख्वाह के बिल पर दस्तखत करने के लिए कहा था। मैंने कहा, यह मुझसे न होगा, मैं तो कुछ चाहता नहीं। तुम्हारी इच्छा हो तो किसी दूसरे को दे दो। एकमात्र ईश्वर का दास हूँ और किसका दास बनूं? मुझे खाने की देर होती थी, इसलिए मल्लिक ने भोजन पकाने के लिए एक ब्राह्मण नौकर रख दिया था। एक महीने में एक रुपया दिया था। तब मुझे लज्जा हुई, उसके बुलाने से ही दौड़ना पड़ता था। खुद जाऊँ, वह बात दूसरी है। सांसारिक जीवन व्यतीत करने में मनुष्य को न जाने कितने नीच आदमियों को खुश करना पड़ता है और उसके अतिरिक्त और भी न जाने क्या क्या करना पड़ता है। ऊँची अवस्था प्राप्त होने के पश्चात तरह तरह के दृश्य मुझे दिख पड़ने लगे। तब माँ से कहा, माँ, यही से मन को मोड़ दो, जिससे मुझे धनी लोगों की खुशामद ना करनी पड़े। जिसका काम कर रहे हो, उसी का करो। लोग सौ पचास रुपए के लिए जी देते हैं, तुम तो तीन सौ महीना पाते हो। उस देश में मैंने डिप्टी देखा था, ईश्वर घोषाल को। सिर पर टोपी, गुस्सा नाक पर, मैंने लड़कपन में उसे देखा था। डिप्टी कुछ कम थोड़े ही होता है। जिसका काम कर रहे हो, उसी का करते रहो। एक ही आदमी की नौकरी से जी ऊब जाता है, फिर पाँच आदमियों की नौकरी। एक स्त्री किसी मुसलमान को देखकर मुग्ध हो गई थी। उसने उसे मिलने के लिए बुलाया। मुसलमान आदमी अच्छा था, प्रकृति का साधु था। उसने कहा, मैं पेशाब करूँगा, अपनी हंडी ले आऊँ? उस स्त्री ने कहा, हंडी तुम्हें यहीं मिल जाएगी, मैं दूँगी तुम्हें हंडी। उसने कहा, ना, सो बात नहीं होगी। जिस हंडी के पास मैंने एक दफे शर्म खोई, इस्तेमाल तो मैं उसी का करूँगा। नई हंडी के पास दोबारा बेईमान न हो सकूँगा। यह कहकर वह चला गया। औरत की भी अक्ल दुरुस्त हो गई। हंडी का मतलब वह समझ गई।
पिता का वियोग हो जाने पर नरेंद्र को बड़ी तकलीफ़ हो रही है। माता और भाइयों के भोजन वस्त्र के लिए वे नौकरी की तलाश कर रहे हैं। विद्यासागर के बहु बाज़ार वाले स्कूल में कुछ दिनों तक उन्होंने प्रधान शिक्षक का काम किया था। अधर अच्छा नरेंद्र कोई काम करेगा या नहीं? श्री रामकृष्ण हाँ वह करेगा। माँ और भाई जो हैं। अधर अच्छा नरेंद्र की ज़रूरत पचास रुपए से भी पूरी हो सकती है और सौ रुपए से भी उसका काम चल सकता है। अब अगर उसे सौ रुपए मिले तो वह काम करेगा या नहीं? श्री रामकृष्ण। विषयी लोग धन का आदर करते हैं। वे सोचते हैं, ऐसी चीज़ और दूसरी न होगी। शंभू ने कहा, यह सारी संपत्ति ईश्वर के श्री चरणों में सौंप जाओ, मेरी बड़ी इच्छा है। वे विषय थोड़े ही चाहते हैं। वे तो ज्ञान, भक्ति, विवेक, वैराग्य, यह सब चाहते हैं। जब श्री ठाकुर मंदिर से गहने चोरी चले गए, तब सेजो बाबू ने कहा, क्यों महाराज, तुम अपने गहने न बचा सके? हंसेश्वरी देवी को देखो, किस तरह अपने गहने बचा लिए थे। सेजो बाबू ने मेरे नाम एक तालुका लिख देने के लिए कहा था। मैंने काली मंदिर से उनकी बात सुनी। सेजो बाबू और हृदय एक साथ सलाह कर रहे थे। मैंने सेजो बाबू से जाकर कहा, देखो, ऐसा विचार मत करो, इसमें मेरा बड़ा नुकसान है। अधर, जैसी बात आप कह रहे हैं, सृष्टि के आरंभ से अब तक ज़्यादा से ज़्यादा छह ही सात ऐसे लोग हुए होंगे। श्री रामकृष्ण, क्यों? त्यागी है क्यों नहीं? ऐश्वर्य का त्याग करने से ही लोग उन्हें समझ जाते हैं। फिर ऐसे भी त्यागी पुरुष हैं जिन्हें लोग नहीं जानते। क्या उत्तर भारत में ऐसे पवित्र पुरुष नहीं हैं? अधर, कलकत्ते में एक को जानता हूँ, वे देवेंद्र ठाकुर हैं। श्री रामकृष्ण, कहते क्या हो? उसने जैसा भोग किया वैसा बहुत कम आदमियों को नसीब हुआ होगा। जब सेजो बाबू के साथ मैं उसके वहाँ गया, तब देखा छोटे छोटे उसके कितने ही लड़के थे। डॉक्टर आया हुआ था, नुस्खा लिख रहा था, जिसके आठ लड़के और ऊपर से लड़कियाँ हैं। वह ईश्वर की चिंता न करे तो और कौन करेगा? इतने ऐश्वर्य का भोग करके भी अगर वह ईश्वर की चिंता न करे तो लोग कितना धिक्कारते।
निरंजन, द्वारकानाथ ठाकुर का सब कर्ज उन्होंने चुका दिया था। श्री रामकृष्ण, चल रख ये सब बातें, अब जला मत। शक्ति के रहते भी जो बाप का किया हुआ कर्ज नहीं चुकाता, वह भी कोई आदमी है? हाँ, बात यह है कि संसारी लोग बिल्कुल डूबे रहते हैं। उनकी तुलना में वह बहुत अच्छा था, उन्हें शिक्षा मिलेगी। यथार्थ त्यागी भक्त और संसारी भक्त में बड़ा अंतर है। यथार्थ संन्यासी सच्चा त्यागी भक्त मधुमक्खी की तरह है। मधुमक्खी फूल को छोड़ और किसी चीज पर नहीं बैठती, मधु को छोड़ और किसी चीज का ग्रहण नहीं करती। संसारी भक्त दूसरी मक्खियों के समान होते हैं, जो बर्फियों पर भी बैठते हैं और सड़े घावों पर भी। अभी देखो तो वे ईश्वरी भावों में मग्न हैं, थोड़ी देर में देखो तो कामिनी और कांचन को लेकर मतवाले हो जाते हैं। सच्चा त्यागी भक्त चातक के समान होता है। चातक स्वाति नक्षत्र के जल को छोड़ और पानी नहीं पीता। सात समुद्र और तेरह नदियां भले ही भरी रहे, वह दूसरा पानी हरगिज नहीं पी सकता। सच्चा भक्त कामिनी और कांचन को छू भी नहीं सकता, पास भी नहीं रख सकता, क्योंकि कहीं आसक्ति न आ जाए। चैतन्य देव, श्री रामकृष्ण और लोकमान्यता। अधर, चैतन्य ने भी भोग किया था। श्री रामकृष्ण चौंक कर, क्या भोग किया था? अधर, उतने बड़े पंडित थे, कितना मान था। श्री रामकृष्ण, दूसरों की दृष्टि में वह मान था, उनकी दृष्टि में कुछ भी नहीं था। मुझे तुम जैसा डिप्टी माने अथवा यह छोटा निरंजन, मेरे लिए दोनों एक हैं। सच कहता हूँ, एक धनी आदमी मेरे वश में रहे, ऐसा भाव मेरे मन में नहीं पैदा होता। मनोमोहन ने कहा है, सुरेंद्र कहता था, राखाल इनके अर्थात श्री रामकृष्ण के पास रहता है, इसका दावा हो सकता है। मैंने कहा, कौन है रे सुरेंद्र, जिसकी दरी और तकिया यहाँ है और जो दस रुपया महीने देता है, उसकी इतनी हिम्मत कि वह ऐसी बातें कहे। अधर, क्या दस रुपए प्रति महीना देते हैं? श्री रामकृष्ण, दस रुपए में दो महीने का खर्च चलता है। कुछ भक्त यहाँ रहते हैं, वह भक्तों की सेवा के लिए खर्च देता है। यह उसी के लिए पुण्य है, इसमें मेरा क्या है? मैं राखाल और नरेंद्र आदि को प्यार करता हूँ तो क्या किसी अपने लाभ के लिए? मास्टर, यह प्यार माँ के प्यार की तरह है। श्री रामकृष्ण, माँ फिर भी इस आशा से बहुत कुछ करती है कि नौकरी करके खिलाएगा। मैं जो इन्हें प्यार करता हूँ, इसका कारण यह है कि मैं इन्हें साक्षात नारायण देखता हूँ। यह बात की बात नहीं है। अधर से सुनो, दिया जलाने पर कीड़ों की कमी नहीं रहती। उन्हें पा लेने पर फिर वे सब बंदोबस्त कर देते हैं, कोई कमी नहीं रह जाती। वे जब हृदय में आ जाते हैं तब सेवा करने वाले बहुत इकट्ठे हो जाते हैं। एक कम उम्र का संन्यासी किसी गृहस्थ के यहाँ भिक्षा के लिए गया। वह जन्म से ही संन्यासी था, संसार की बातें कुछ न जानता था। गृहस्थ की एक युवती लड़की ने आकर भिक्षा दी। संन्यासी ने कहा, माँ, इसकी छाती पर कितने बड़े बड़े फोड़े हुए हैं। उस लड़की की माँ ने कहा, नहीं महाराज, इसके पेट से बच्चा होगा। बच्चे को दूध पिलाने के लिए ईश्वर ने इसे स्तन दिए हैं, उन्हीं स्तनों का दूध बच्चा पिएगा। तब संन्यासी ने कहा, फिर सोच किस बात की है? मैं अब और क्यों भिक्षा मांगूं? जिन्होंने मेरी सृष्टि की है वे ही मुझे खाने को भी देंगे। सुनो, जिस यार के लिए सब कुछ छोड़कर स्त्री चली आई है, उससे मौका आने पर वह अवश्य कह सकती है कि तेरी छाती पर चढ़कर भोजन वस्त्र लूंगी। न्यांगटा कहता था कि एक राजा ने सोने की थाली और सोने के ग्लास में साधुओं को भोजन कराया था। काशी में मैंने देखा बड़े बड़े महंतों का बड़ा मान है। कितने ही पश्चिम के अमीर हाथ जोड़े हुए उनके सामने खड़े थे और कह रहे थे, कुछ आज्ञा हो। परंतु जो सच्चा साधु है, यथार्थ त्यागी है, वह न तो सोने की थाली चाहता है और न मान। परंतु यह भी है कि ईश्वर उनके लिए किसी बात की कमी नहीं रखते। उन्हें पाने के लिए प्रयत्न करते हुए जिसे जिस चीज की जरूरत होती है वे पूरी कर देते हैं। आप हाकिम हैं, क्या कहूँ, जो कुछ अच्छा समझो वही करो, मैं तो मूर्ख हूँ। अधर हंसते हुए भक्तों से, क्या ये मेरी परीक्षा ले रहे हैं? श्री रामकृष्ण सहास्य, निवृत्ति ही अच्छी है। देखो ना, मैंने दस्तखत नहीं किए। ईश्वर ही वस्तु है और सब अवस्तु। हाजरा भक्तों के पास जमीन पर आकर बैठे। हाजरा कभी-कभी सोहम सोहम किया करते हैं। वे लाटू आदि भक्तों से कहते हैं, उनकी पूजा करके क्या होता है, उन्हीं की वस्तु उन्हें दी जाती है। एक दिन उन्होंने नरेंद्र से भी यही बात कही थी। श्री रामकृष्ण हाजरा से कह रहे हैं, लाटू से मैंने कहा था, कौन किसकी भक्ति करता है? हाजरा, भक्त आप ही अपने को पुकारता है। श्री रामकृष्ण, यह तो बड़ी ऊँची बात है। महाराज बलि से वृंदावली ने कहा था, तुम ब्रह्मण्य देव को क्या धन दोगे? तुम जो कुछ कहते हो, उसी के लिए साधन भजन तथा उनके नाम और गुणों का कीर्तन है। अपने भीतर अगर दर्शन हो जाए, तब तो सब हो गया। उसके देखने के लिए ही साधना की जाती है और उसी साधना के लिए शरीर है। जब तक सोने की मूर्ति नहीं ढल जाती, तब तक मिट्टी के सांचे की ज़रूरत रहती है। सोने की मूर्ति के बन जाने पर मिट्टी का सांचा फेंक दिया जाता है। ईश्वर के दर्शन हो जाने पर शरीर का त्याग किया जा सकता है। वे केवल अंतर में ही नहीं है, बाहर भी है। काली मंदिर में माँ ने मुझे दिखाया, सब कुछ चिन्मय है। माँ स्वयं सब कुछ बनी है। प्रतिमा, मैं, पूजा की चीज़ें, पत्थर, सब चिन्मय है। इसका साक्षात्कार करने के लिए ही साधन, भजन, नाम, गुण, कीर्तन आदि सब है। इसके लिए ही उनकी भक्ति करना है। वे लोग लाटू आदि अभी साधारण भावों को लेकर हैं। अभी उतनी ऊँची अवस्था नहीं हुई। वे लोग भक्ति लेकर हैं और उनसे सोहम आदि बातें मत कहना। अधर और निरंजन जलपान करने के लिए बरामदे में गए। मास्टर श्री रामकृष्ण के पास ज़मीन पर बैठे हुए हैं। अधर, सहास्य। हम लोगों की इतनी बातें हो गई, ये मास्टर तो कुछ भी न बोले। श्री रामकृष्ण। केशव के दल का एक लड़का वहाँ चार परीक्षाएँ पास कर चुका था। सबको मेरे साथ तर्क करते हुए देखकर बस मुस्कुराता था और कहता था, इनसे भी तर्क। मैंने केशव सेन के यहाँ एक बार और उसे देखा था, परंतु तब उसका वह चेहरा न रह गया था। विष्णु मंदिर के पुजारी राम चक्रवर्ती श्री रामकृष्ण के कमरे में आए। श्री रामकृष्ण कह रहे हैं, देखो राम, तुमने क्या दयाल से मिश्री की बात कही है? नहीं नहीं, इसके कहने की ज़रूरत नहीं है बड़ी बड़ी बातें हो गई हैं। रात में श्री रामकृष्ण काली के प्रसाद की दो एक पूड़ियाँ तथा सूजी की खीर खाते हैं। श्री रामकृष्ण ज़मीन पर आसन पर प्रसाद पाने के लिए बैठे। पास ही मास्टर बैठे हुए हैं, लाटू भी कमरे में है। भक्तगण संदेश तथा कुछ मिठाइयाँ ले आए थे। एक संदेश लेते ही श्री रामकृष्ण ने कहा, यह किसका संदेश है? इतना कहकर खीर वाले कटोरे से निकालकर उन्होंने वह नीचे डाल दिया।
मास्टर और लाटू से, यह मैं सब जानता हूँ। आनंद चैटर्जी का लड़का ले आया है, जो घोषपाड़ा वाली औरत के पास जाता है। लाटू ने एक दूसरी बर्फ़ी देने के लिए पूछा, श्री रामकृष्ण, किशोरी लाया है। लाटू, क्या इसे दूँ? श्री रामकृष्ण, सहस्य हाँ। मास्टर अंग्रेज़ी पढ़े हुए हैं। श्री रामकृष्ण उनसे कहने लगे, सब लोगों की चीज़ें नहीं खा सकता। क्या यह सब तुम मानते हो? मास्टर, देखता हूँ, सब धीरे धीरे मानना पड़ेगा। श्री रामकृष्ण हाँ। श्री रामकृष्ण पश्चिम वाले गोल बरामदे में हाथ धोने के लिए गए। मास्टर हाथ पर पानी छोड़ रहे हैं। शरत काल है, चाँद निकला हुआ है। आकाश निर्मल है। भागीरथी का हृदय स्वच्छ दर्पण के समान झलक रहा है। भाटे का समय है। भागीरथी दक्षिण की ओर बह रही है। मुँह धोते हुए श्री रामकृष्ण मास्टर से कह रहे हैं तो नारायण को रुपया दोगे ना? मास्टर, जी हाँ, जैसी आज्ञा, ज़रूर दूँगा।